बात है साल 1999 की, जब हम एक एक टाई के साथ इंडिया Pakistan सीरीज़ का तीसरा टेस्ट खेल रहे थे। Pakistan 11 साल के बाद इंडिया का दौरा कर रहा था। हम पहले मैच में जीत के कागार पर पहुँचने के बावजूद मैच हार गए। दूसरा मैच कुंबले का शानदार प्रदर्शन, एक इनिंग में 10 विकेट, वर्ल्ड Record के साथ दूसरा टेस्ट इंडिया के हाथ में। अब हम खेल रहे थे तीसरा टेस्ट, जिसमें हम खड़े हैं तीसरे टेस्ट की सेकंड इनिंग में, जो टेस्ट एशियन चैंपियनशिप का पहला मैच भी माना जा रहा था। शॉर्ट में कहूँ तो दाव पर तो बहुत कुछ लगा हुआ था। Sachin Tendulkar सात रन बनाकर खेल रहे थे, एक लाख से ज़्यादा दर्शक दीर्घा के सामने। Sachin के लिए ये दौरा खराब जा रहा था। पहले मैच में 136 रन बनाने के बावजूद भी हम हारे। इस मैच में भी उन्हें पहली इनिंग में Shoaib Akhtar ने क्लीन बोल्ड किया था, पर कम से कम अभी भी इंडिया के लिए चीज़ें काफ़ी अच्छी थीं। खेल के चौथे दिन हमें जीत के लिए सिर्फ दो सौ उनासी रन की ज़रूरत थी और इंडिया खड़ा था 140 पर दो विकेट के साथ। पर फिर कुछ ही पलों में मच गया तहलका।
In the gap. Good timing. They'll look to pick up three.
अब बात यह है कि भले ही वो डायरेक्ट थ्रो था, पर Sachin आराम से क्रीज के अंदर होने चाहिए थे। जब थ्रो आ रहा था उस मौके पर Shoaib Akhtar धीरे से पीछे हटते हुए Sachin से टकरा गए। रिप्ले में देखा गया कि Sachin क्रीज से बाहर हैं और उन्हें डिक्लेयर कर दिया गया run out. वहाँ बैठी भीड़ को ये गलत लगा कि एक पाकिस्तानी प्लेयर ने उनके Sachin Tendulkar को रन लेने से रोका और आउट किया। बस फिर क्या था, भीड़ ने पेपर जलाने शुरू कर दिए, बोतल फेंकने चालू कर दिए और पूरे स्टेडियम में हुड़दंग मच गया। मैच को वहीं पर रोक देना पड़ा। Sachin Tendulkar और जगमोहन डालमिया को बाहर आकर सारी भीड़ को शांत करना पड़ा। पर सवाल यह है कि ये गलती kiski thi? क्या Sachin को दिखाई नहीं दिया या सच में Shoaib Akhtar Sachin Tendulkar के रास्ते में आए थे? चलिए इसका जवाब ढूंढकर निकालते हैं।
पहली बात तो क्लियर है कि किसी ने भी ये नहीं सोचा था कि नदीम खान बाउंड्री से स्टंप को डायरेक्ट हिट कर देंगे, इसलिए वसीम अकरम यहाँ खड़े बॉल की तरफ घूर रहे हैं और स्टंप को कवर नहीं कर रहे। इसी कारण Shoaib Akhtar over throw run बचाने के लिए स्टंप के करीब आए और फिर धीरे से पीछे हटे। Sachin यहाँ पर करीब आते वक्त हल्के से राइट की तरफ घूमते हुए नजर आते हैं। तो क्या सच में Sachin के रास्ते में Shoaib Akhtar जानबूझकर आए थे? इसके लिए हम इसी सीन को दोबारा ऊपर से देखेंगे। Sachin ने शॉट खेला, फिर दो रन कंप्लीट किए। जब बाउंड्री से थ्रो आना शुरू हुआ तो वसीम अकरम यहाँ खड़े थे और यहाँ Shoaib Akhtar. अब नॉर्मली इंसान एक समय में सिर्फ 120 डिग्री इस एंगल तक चीज़ें ही देख सकता है। अभी 120 डिग्री उम्र के साथ साथ आंखों की बीमारियों के साथ भी कम हो सकती है और Sachin के लिए ये एंगल और भी कम होगा, क्योंकि हेलमेट की वजह से वो सब कुछ नहीं देख पाएंगे। बट फिलहाल इसे 120 डिग्री पर ही रखते हैं। अब हम कैमरे पर यह देखेंगे कि वो किस ओर देख रहे थे और वही इस मैप पर भी आपको दिखाएंगे। उनके मूवमेंट के साथ साथ अब आप ये साफ-साफ देख सकते हैं कि किसी भी समय पर Shoaib Akhtar ना पीछे घूमे और ना ही उनके पास समय था ये जानने का कि Sachin इस वक्त कहाँ पर हैं। तो क्या ये जानबूझकर किया गया था? अब आप भी देख सकते हैं कि ये किसी की भी गलती नहीं थी, ये तो सिर्फ और सिर्फ एक दुर्घटना थी जो उस वक्त घटी थी। अब बहुत से cricket के पंडित ये कहते हैं कि एक बल्लेबाज को ये पता होना चाहिए कि उसके रास्ते के बीच में कौन खड़ा है, लेकिन वही तो Sachin Tendulkar भी करने की कोशिश कर रहे थे। अब इस मैच के आगे की बची हुई कहानी बड़ी दिलचस्प और रोमांचक है, जिसमें खेल के आखिरी दिन भी और एक घटना घटी जिसके कारण दंगा भी हुआ। हमने ये सब कुछ अगले एपिसोड में कवर किया है, फिलहाल के लिए बस इतना ही। तो दोस्तों, ये थी वो स्टोरी जिसमें किसी तरह से एक अनअपेक्ष run out ने दंगे की शुरुआत की और सच में ये किसी की भी गलती नहीं थी, ये सिर्फ और सिर्फ नसीब का एक मजाक ही था। दोस्तों, अगर हमारी ये कहानी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।